आज World Hepatitis Day है और हेपेटाइटिस में जरा सी लापरवाही किस तरह से जान पर भारी पड़ सकती है, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मेट्रो अस्पताल के सीनियर गैस्ट्रोलॉजिस्ट डॉक्टर विशाल खुराना मौजूद हैं। किस तरह से हेपेटाइटिस का पता लगाया जा सकता है और समय रहते किस तरह से हम उपचार जो है वो शुरू कर सकते हैं, इस पर डॉक्टर विशाल खुराना से बात करते हैं। सर, पंजाब केसरी टीवी में आपका स्वागत है। डॉक्टर साहब, हेपेटाइटिस आज एक बड़ी कॉमन सी बीमारी हो गई है, लेकिन उतनी ही खतरनाक है, फिर भी लोग अवेयर नहीं होते हैं। तो इस World Hepatitis Day पर आप क्या बताना चाहेंगे लोगों को ताकि वो प्रिवेंटिव एक्शन ले सके?
देखिए, आज World Hepatitis Day है, यानी कि आज लीवर की जो सूजन है जिसको लोगों को जानकारी नहीं है, जागरूक करने के लिए विश्व भर में आज का दिन मनाया जाता है ताकि लोगों को अवेयरनेस पहुंचाई जा सके। ये एक हेपेटाइटिस हम किसको कहते हैं? लीवर की सूजन को ही एक कॉमन भाषा में हेपेटाइटिस कहते हैं। हेपेटाइटिस कई प्रकार का होता है और कई कारण होते हैं, जैसे कि मदिरा के सेवन से हो सकता है, दवाइयों के साइड इफेक्ट से हो सकता है या वायरल संक्रमण से हो सकता है। और जो वायरल संक्रमण है वो भी चार प्रकार का होता है, हेपेटाइटिस ए, बी, सी और ई करके, जिसमें से ए और ई एक्यूट होते हैं और बी और सी हेपेटाइटिस ये लंबे समय तक क्रॉनिक डिजीज़ कर सकते हैं। इसलिए एक उद्देश्य लिया गया है कि दो हज़ार तीस तक हम हेपेटाइटिस वर्ल्ड से ख़त्म करने के नियरेस्ट पहुँच सक, पहुँच सकें। लेकिन अगर हम इस बीमारी के बारे में बात करें, लगभग एक से तीन परसेंट भारत में लोग इससे संक्रमित हैं और जो संक्रमित हैं उनको पचानवे परसेंट लोगों को मालूम नहीं है, कोई सिम्टम नहीं होते कि उसके अंदर ये हेपेटाइटिस पनप पनप रहा है। तो इसलिए जागरूकता जरूरी है कि ये एक साइलेंट किलर है। आप उसको टाइम रहते अगर हम एक छोटे से टेस्ट है हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी पता कर सकते हैं उसी टेस्ट से, और अगर हेपेटाइटिस बी और सी है तो उसकी प्रॉपर ट्रीटमेंट करके उसको हम बचा सकते हैं।
सर, क्या ये जानलेवा भी हो सकता है?
हेपेटाइटिस ए और ई ज़्यादातर एक्यूट होता है, वो एक्यूट लीवर फेलियर कर सकता है। हेपेटाइटिस बी और सी ज़्यादातर क्रॉनिक डिजीज़ करते हैं और क्रॉनिक डिजीज़ का मतलब ये आपकी बॉडी के अंदर लंबे समय तक इंजरी करके ये लीवर सिरोसिस और लीवर कैंसर तक कर सकता है। इसलिए समय रहते इसकी जांच कराई जाए। जांच बहुत ही ईजिली और बहुत ही सस्ते में उपलब्ध है, सरकारी केंद्र में फ्री में भी होती है। तो आप जागरूकता होनी चाहिए ताकि टेस्ट करा सकें। लीवर की सूजन लोग टेस्ट कराते हैं, लीवर की सूजन आती है, लेकिन हेपेटाइटिस बी और सी का टेस्ट नहीं करवाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि अंदर हमारे कुछ नहीं है, इसलिए हम क्यों टेस्ट कराएं।
सर, जैसा आपने कहा कि पचानवे परसेंट लोग ऐसे जिनको पता ही नहीं होता है कि वो हेपेटाइटिस से पीड़ित हैं, तो ऐसी अलार्मिंग सिचुएशन कौन सी होती है बॉडी में, क्या सिम्टम्स ऐसे आए कि लोगों को लगे और वो साथ में हेपेटाइटिस का भी टेस्ट करवाएं?
देखिए, आजकल लोग इस जनरल हेल्थ चेकअप काफ़ी लोग करवा रहे हैं, लेकिन मेरी एक सलाह है उसी जनरल हेल्थ चेकअप के साथ आप हेपेटाइटिस बी और सी का भी टेस्ट कराएं, क्योंकि कोई सिम्टम होने ज़रूरी नहीं है अगर आपके अंदर हेपेटाइटिस बी और सी पनप रहा है। हाँ, जब ये तकलीफ देने लगता है, जैसे कि आपको उस समय पेट में दर्द, जी मिचलाना, भूख कम लगना, उल्टी जैसा मन करना, वजन घटना, और पीलिया आने के लक्षण आ सकते हैं जब ये आपको तकलीफ देने लगे ना। तो अगर ये आपके अंदर साइलेंटली पड़ा हुआ है तो आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, सिर्फ टेस्ट में ही पता कर सकते हैं आप।
जी सर, आ, मैंने कहीं पढ़ा था कि जो कोविड केसेस हैं उसमें भी हम हेपेटाइटिस को इग्नोर नहीं कर सकते हैं। उस वक्त भी कोविड मेडिकेशन के साथ साथ हेपेटाइटिस का मेडिकेशन बहुत ज़रूरी है। कितनी सच्चाई है इसमें?
जैसे जैसे कि मैंने अभी आपको बताया है कि हेपेटाइटिस के कई कारण हैं, कुछ दवाइयों की वजह से भी होता है। तो कोरोना जो अभी चल रहा है उसमें भी हमने हेपेटाइटिस देखी है कि कोरोना जो है वो लीवर के अंदर तीन प्रकार से इंजरी कर सकता है। कोरोना खुद लीवर के सेल को तोड़ सकता है, कोरोना की दवाइयों की वजह से लीवर पे चोट पड़ सकती है, और कोरोना की जैसे इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन होती है उसके मीडिएटर्स की वजह से लीवर पे इंजरी आ सकती है। हाँ, हेपेटाइटिस कोरोना के साथ अगर हेपेटाइटिस है तो ये खराब संकेत होते हैं कि पेशेंट को लम मतलब सीवियर बीमारी होने के चांसेस होते हैं। और जो कोरोना की दवाइयाँ हैं उसमें भी अगर हेपेटाइटिस डेवलप होने का चांस रहता है, और साथ में अगर किसी के अंदर छुपा हुआ हेपेटाइटिस बी और सी पड़ा हुआ है तो वो उजागर होने का खतरा रहता है।
सर, एक पोस्ट कोविड इफेक्ट में लोगों को जो है डायबिटीज़ की प्रॉब्लम शुरू हो गई, बी पी की प्रॉब्लम शुरू हो गई, तो हेपेटाइटिस भी क्या पोस्ट कोविड इफेक्ट के तौर पर हो सकता है?
हेपेटाइटिस जैसे कोरोना में अगर होता है तो जनरली ये कोरोना जैसे बॉडी से एलिमिनेट होता है तो साथ के साथ हेपेटाइटिस की इंप्रूवमेंट आने लग जाती है। रफली एक इंजरी होने के बाद रफली सिक्स टू एट वीक्स के बाद रिकवरी आ जाती है।
सर, ये तो हमने मेडिकेशन की बात की, लेकिन प्रिवेंशन क्या है कि हम हमें हेपेटाइटिस ना हो, इसके लिए कुछ हम घरेलू नुस्खे जो है खान पान को हम किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं, या और क्या ऐसी सावधानियां बरतें जिससे हमें हेपेटाइटिस से हम संक्रमित ही ना हो?
देखिए, जैसे मैंने बताया हेपेटाइटिस चार प्रकार का होता है, hepatitis A, E, hepatitis B और सी। अब इनकी बात करें, हेपेटाइटिस ए और ई ज़्यादातर प्रदूषित खाने पीने से ही आता है, तो इसके बचाव के लिए हमें साफ़ सुथरा और सिर्फ हाइजेनिक जगह से ही खाना पीना खाना चाहिए। और रही बात हेपेटाइटिस बी और सी, ये ज़्यादातर शरीर के किसी पदार्थ के थ्रू ट्रांसमिट होता है। इन्फेक्टेड पर्सन से नॉन इन्फेक्टेड पर्सन के अंदर ब्लड के द्वारा ज़्यादातर ये ट्रांसमिट होता है। सो, आपको कंटामिनेटेड नीडल्स जैसे जो ड्रग यूज़र्स होते हैं उनको शेयर नहीं करनी चाहिए, प्रोटेक्टेड सेक्स करना चाहिए। अगर आपको मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर हैं तो आपको कॉन्डम का इस्तेमाल करना चाहिए। और हेपेटाइटिस बी और ए की वैक्सीनेशन अवेलेबल है, जो कि हेपेटाइटिस बी की vaccination more than ninety percent five percent effective है आपको हेपेटाइटिस बी होने से रोकने के लिए। तो आप वैक्सीनेशन करा सकते हैं, सारी जगह अवेलेबल है, इससे आप अपने आप को बचा सकते हैं।
सर, काफ़ी हेपेटाइटिस के जो टाइप्स हैं उसमें ऐसा भी मैंने पढ़ा है कि पॉल्यूशन एक बहुत बड़ा कारक है कि अगर आप पॉल्यूटेड एरिया में हैं, पॉल्यूटेड फूड खा रहे हैं तो हो सकता है। तो लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे, क्योंकि Faridabad मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ में माना जाता है?
देखिए, हेपेटाइटिस ए और ई ज़्यादातर प्रदूषित खाने पीने से आता है, तो उसके लिए साफ़ सफाई यानी कि आपको हाइजीनिक फूड लेना है। मान लीजिए अगर आप बाहर हैं तो आप मिनरल वाटर या पैक वाटर ही यूज़ करें या बॉईल करके पानी लें। और खाना बाहर का अगर आप लेना मजबूरी है तो आपको सिर्फ और सिर्फ बॉइल्ड अच्छे से कुक किया हुआ फूड लें, तो उसमें वायरस जनरली ख़त्म हो जाते हैं, इससे आप बच सकते हैं। अगर आप स्टेल फूड या ठंडा खाना पीना लेंगे तो आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं, खास करके रेनी सीज़न में, जिसमें ये वायरस ज़्यादातर एक दूसरे से ट्रांसमिट होता है।
सर, क्योंकि आप गैस्ट्रोलॉजिस्ट हैं और वह रेनी सीज़न चल रहा है, तो एक दर्शकों के लाभ के लिए मैं क्वेश्चन करना चाहूँगी कि इस वेदर में सबसे ज़्यादा स्टमक इन्फेक्शन के मामले आते हैं, तो उसके लिए क्या प्रिवेंशन लिया जाए?
देखिए, रेनी सीज़न में दो तीन चीज़ें होती हैं। आपका डाइजेशन थोड़ा सा स्लो हो जाता है, आपको मन करता है बाहर का खाना खाने का, और इस समय बाहर के खाने में ये इन्फेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। खास करके स्ट्रीट वेंडर्स जो होते हैं, अगर उनका हाथ साफ़ नहीं है तो एक से दूसरे के अंदर वो ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो आप इस समय खास करके रेनी सीज़न में आप बाहर का खाना तो बिल्कुल ही अवॉइड करें। उबला हुआ ही बॉइल्ड प्रॉपरली कुक फूड आप लें। अगर पानी पी रहे हैं तो मिनरल वाटर का, या घर पे हैं तो आर ओ का वाटर आप, या बॉईल करके आप पानी लेना चाहिए इस समय। और ज़्यादातर कोशिश करनी है आप ठंडी चीज़ें इस समय कम खाएं।
जी। तो देखिए, कहा जाता है कि जागरूकता ही बचाव है, तो हेपेटाइटिस के मामले में भी यदि हम जागरूकता बरतेंगे और जैसा डॉक्टर विशाल खुराना ने कहा कि स्वच्छता और प्रदूषण मुक्त वातावरण बेहद ज़रूरी है खुद को सेहतमंद बनाने के लिए। और हेपेटाइटिस की जहां तक बात है तो ये साइलेंट किलर आपकी सेहत को नुकसान ना पहुंचाए, इसलिए स्वच्छता का विशेष ध्यान रहे ध्यान रखें, जागरूक रहें और बाकी लोगों को भी जागरूक करें ताकि ये साइलेंट किलर आपके किसी परिवार के सदस्य को संक्रमित ना कर सके। Faridabad से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।